है अग्षाइब अग्षाइब आज अपने इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत थे आज अब लोग कुछ थोड़ा एक अच्छे खुशौल महल की शुरुबात करने वाले हैं है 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 नशार काफी है आपने देख लिया हुगा तबी आप चैनल पर आया हो यह तो इस तरह की इद्यूर्म essa चाहते हो इस तरह के वीडियों कई धिकेना चाहते हो और इनके शाथ साथ अपने इंट्रेशिक जंग की तैयारी करनाまた यह हो तो सब्स्क्राइब करना मत भूलिए है ना हम लोग आज कुछ बेहतर बंक्क्तियों के साथ एक बेहतर शुरुआत करें गे किसके पाइलोजी की शुरुआत करेंगे ऐसा होगा कि आपको जो समय लॉस होगा उसमें आपको कोई बेनी फिट ना हो ऐसा नहीं होगा आपका क्वेस्टन ही क्लियर होगा वहां से चलो एक में छोटी सी यहां पर मैं उसका इस पश्टी कर भी करूंगा उस लेन का मतलब क्या है इस यह जो लैने में आपको बता रहा हूँ इन लैनों की रिशना मैंने खुद की हुई है चलिए बड़ी ग्रंथिश जो निकला उसे हम यक्र कहते हैं शमझो बात को समझना है बहुत ध्यान से एक एक बात को क्लियर करना है बड़ी ग्रंथी से जो निकला उसे हम यक्र कहते हैं जो अपनी मेहनते करता उसे हम बक्त कहते हैं इसका मतलब क्या है देखो बड़ी ग्रंथी अब जो सबसे बड़ी ग्रंथी है है ना सबसे बड़ी ग्रंथी जो है तुमारी है ना बड़ी ग्रंथी जो है वो क्या है यक्रत है ना तो वही तो बोला बड़ी ग्रंथिश जो निकला उसे हम यक्र कहते है जो अपनी मिहनते करता उसे हम बक्त कहते है है ना कि तो वात क्लियर है आगे क्या है विशैली देख के वो तो समझना बात को विशैली देख के वो तो सदा ही छीप जाती है इधर से है लो जो कर दो उधर से कॉल आती है इधर से है लो जो कर दो उधर से कॉल आती है इसलियर का मतरब समझी है विशैली देख के वो तो सदा ही छीप जाती है अर्थात विशैली छिपकली कौन सी है है ना सबसे विशैली छिपकली है ना सबसे विशैली छिपकली कौन सी है तो क्या है इधर से हैलो जो कर दो उधर से कौल आती है तो हैलो बोले तो हैलो डर्मा कौन है हैलो डर्मा ये देखिए आपके दो क्वेस्टन के लिए हुए आप मैं इस शायरी को पूरा एक्षा सुनाता हूँ सुनिए बड़ी ग्रंथिश जो निकला उसे हम यक्र कहते हैं जो अपनी मेहनते करता उसे हम वक्त कहते हैं विशैली देख के वो तो सदा ही छीप जाती है विशैली देख के वो तो सदा ही छीप जाती है इधर से है लुजू कर दो उधर से कॉल आती है तो आपकी भी कॉल आने चाहिए क्या कमेंट के मात्यम से धन्यबाद शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलिए